हरियाणा की कोई भर्ती बिना किसी Court Case के पूरी हो जाए, ऐसा होना जो है नामुमकिन सा आज के टाइम में लगने लगा है, क्योंकि इसी तरह का अब एक और जो है यहाँ पर मामला सामने आया है कि जो केस हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, पूरी अपडेट मैं आपको दिखाने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल पांचाल। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Drrago Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एजुकेशन और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट सबसे पहले पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर दें। फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो हमारे Facebook Page Drrago Study को भी लाइक करके फॉलो कर लें और नोटिफिकेशन ऑन कर दें। तो जेई की भर्ती पर केस हो चुका है, उसकी हेडलाइन आप यहां पर देखेंगे कि जेई भर्ती पर सरकार व आयोग को Notice Notice जारी किया है कोर्ट ने। देखना यहाँ पर कि हाई कोर्ट ने एक याचिका पर सुनवाई करते हुए हरियाणा सरकार और HSSC बोर्ड, राज्य सैनिक बोर्ड व सिंचाई विभाग के मुख्य अभियंता को Notice जारी करके जवाब तलब किया है। इस मामले में देखिए कि झज्जर निवासी सुमित कुमार हैं कोई, और उनके साथ में भी कुछ और हैं जिन्होंने कि हाई कोर्ट में याचिका दायर करके कमीशन द्वारा 6 जून को कनिष्ठ अभियंता के 1624 पदों के चयन के परिणाम को चुनौती दी है, यानी कि जेई की जो ये भर्ती थी। तो इसमें देखिए कि याचिकाकर्ता ने हाई कोर्ट को बताया कि कमीशन ने ईएसएम कोटे के तहत एक दर्जन से अधिक अयोग्य उम्मीदवारों का चयन करके उनको जो नियुक्ति है वो दे दी है, यानी कि जो एक्स सर्विसमैन का कोटा है उसके खिलाफ जो ये बात यहाँ चल रही है। तो देखना कि मामले में बहस के दौरान याचिकाकर्ता के वकील ने जो है बेंच को बताया कि पिछले साल जून में जो है कनिष्ठ अभियंता के 1624 पदों पर भर्ती आई थी, यानी जेई के सोलह सौ चौदह, चौबीस पदों पर भर्ती आई थी, जिसमें कि ईएसएम और डीईएसएम जो है यानी कि पूर्व सैनिक और पूर्व सैनिक के जो आश्रित हैं उस कोटे के तहत 122 पद है जो इसमें रिजर्व किए गए थे। तो हरियाणा सरकार द्वारा साल उन्नीस सौ अट्ठानवे और 2001 में जारी किए गए दिशा निर्देश व हाई कोर्ट द्वारा दिए गए फैसले के आधार पर राज्य सैनिक बोर्ड ने आदेश जारी किया हुआ है कि डीईएसएम और जो है ईएसएम कोटे का लाभ जीवन में केवल एक बार अनुबंध यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर एडहोक या फिर नियमित सेवा के लिए लिया जा सकता है। तो इस मामले में एक दर्जन से अधिक यानी कि 12 से ज़्यादा ऐसे जो कैंडिडेट हैं जो कि नियमित भर्ती के लिए कोटे के तहत सिलेक्शन उनका अब किया गया है, जो कि इस कोटे का वो पहले से ही लाभ ले चुके हैं। तो देखिए किसमें लाभ इन्होंने पहले लिया था कि 2017 में सिंचाई विभाग द्वारा कॉन्ट्रैक्ट बेस पर वैकेंसी आई थी जेई की, उसमें जो है इन्होंने इस कोटे का पहले से ही लाभ ले लिया था। तो अब जो है कर्मचारी चयन आयोग द्वारा परिणाम घोषित करने से पहले सिंचाई विभाग में ये पहले से ही काम कर रहे थे कॉन्ट्रैक्ट बेस पर, वहां पर इन्होंने पहले ही इसका लाभ ले लिया था। लेकिन अब देखिए कि नियमित जो परमानेंट जॉब भर्ती हुई है उसमें भी इनको ज्वाइनिंग दे दी गई है उसी कोटे के तहत, जो कि रूल्स कहते हैं कि एक बार से ज़्यादा जो है उस फायदे कोटे का फ़ायदा नहीं ले सकते, लेकिन इन्होंने दो दो बार इसका फ़ायदा ले लिया है। तो देखिए कि याची ने जो है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, सिंचाई विभाग और अन्य स्तर पर जो है मांग देकर मांग पत्र देकर इसकी शिकायत करके जो है इस उम्मीदवार को इस कोटे के तहत जो है जो इनका सिलेक्शन हुआ है उसको रद्द करने की मांग करी थी, लेकिन किसी ने भी उस पर कोई सुनवाई नहीं की। आखिर में उसको जाना पड़ा हाई कोर्ट और हाई कोर्ट ने अब Notice जारी जो है वो कर दिया है HSSC बोर्ड को भी, हरियाणा सरकार को भी। तो हाई कोर्ट जस्टिस मंजरी नेहरू कौल ने याचिका पर सुनवाई करते हुए प्रतिवादी पक्ष और आरोपी चयन चयनित उम्मीदवारों को 18 अगस्त के लिए Notice जारी करके जवाब तलब किया है। यानी कि जिसका सिलेक्शन हुआ है उसको भी Notice जारी किया गया है, सरकार को भी, HSSC बोर्ड को भी ये जो है Notice दिया गया है। देखते हैं अब इनका क्या होता है। एजुकेशन और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट सबसे पहले पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर दें। फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो हमारे Facebook Page drrago study को भी लाइक करके फॉलो कर लें और नोटिफिकेशन ऑन कर दें।